राम राम भाई, कैसे हो सब? एक एसएससी एस्पिरेंट के लिए साल का जो सबसे बड़ा दिन होता है, आज वो आ गया है। cgl 2024 के फॉर्म्स निकल गए हैं। भाई फॉर्म कब निकलेंगे, एग्जाम कब होगा और वैकेंसीज कितनी है, जो सबसे बड़े क्वेश्चंस होते हैं, फटाफट देख लेते हैं यहाँ पे क्या कुछ दिया है नोटिफिकेशन में। भाई सबसे पहले 25 जुलाई तक आप इसका फॉर्म भर सकते हो, एक महीने का टाइम है। लेकिन जो बच्चे समझदार हैं, जिन बच्चों का एक्चुअल में सिलेक्शन होगा, वो अगले 10-15 दिन के अंदर इसका फॉर्म भर चुके होंगे, लास्ट डेट का इंतजार नहीं करेंगे। उसके बाद टीयर वन भाई कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम आपका सितंबर और अक्टूबर में होगा। टीयर वन हमेशा की तरह से इस बार भी क्वालिफाइंग नेचर का है और दिसंबर में आपका टीयर टू कंडक्ट करवाया जाएगा। सर्दियों में टीयर टू हो रहा है और टीयर टू के बेस पे यहाँ पे सिलेक्शन होता है। भाई उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज बच्चे पूछते हैं कि भाई वैकेंसीज कितनी है। एसएससी ने यहाँ पे टेंटेटिव वैकेंसीज ऑलरेडी दिखा दी हैं। अप्रोक्सीमेटली सत्रह हजार सात सौ सत्ताईस, one seven seven two seven vacancies approximately दी गई हैं। बढ़ भी सकती हैं, यूजर डिपार्टमेंट्स ने अगर कुछ चेंजेस किए तो वो यहाँ पे अप्लाई कर दिए जाएंगे। ठीक है, सेवन सेवन सेवन, तीन बार सेवन आ रहा है भाई, थाला is for a reason. और इसके बाद वैसे तो आप देखोगे नोटिफिकेशन 103 पन्नों का है, लेकिन बाकी सारी चीजें लगभग वही हैं, सिर्फ एक आपका जो फोटो वाली चीज है भाई, लाइव फोटो ली जाएगी। पहले क्या होता था, बच्चे पुरानी फोटो लगा देते, ब्लर लगा देते, चश्मे वाली लगा दी, टोपी वाली लगा दी, वो सब चीजें नहीं करनी है। एक लाइव फोटो ली जाएगी, यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, बस सीधा बैठना है, उस रेक्टेंगल के अंदर आपका चेहरा होना चाहिए, मतलब अच्छा बैकग्राउंड हो, लाइट हो चेहरे पे, और आपको क्लिक करनी होगी। ठीक है, तो मेरे भाई पढ़ लो अच्छे से, बढ़िया सा सिलेबस कंप्लीट कर लो, अच्छे से नोट्स बना लो, बार बार रिवीजन कर लो। इन सत्रह हजार वैकेंसीज में अगर आपको एक वैकेंसी लेनी है तो पढ़ना तो पड़ेगा और भयंकर तरीके से पढ़ना पड़ेगा। अगर नहीं पढ़ोगे तो नहीं होगा सिलेक्शन, नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, लिख के देने को तैयार हूं। इस बार भी नहीं होगा, अगली बार भी नहीं होगा और उससे अगली बार भी नहीं होगा, अगर हर बार नहीं पढ़ोगे तो। एक ही बार में पढ़ के निकाल दो, चाहे इस बार निकालो, चाहे अगली बार निकालो, या चार साल के बाद निकालना, जब भी निकालोगे पढ़ना तो पड़ेगा। ठीक है, अब इन सत्रह हजार वैकेंसीज में से दस हजार से ज्यादा वैकेंसी तो वो बच्चे ले जाएंगे जो कि ऑलरेडी सिलेक्शन ले चुके हैं एसएससी के अंदर। अगर आप न्यू कमर हो तो मान के चलो आपके लिए कंपटीशन बहुत ज्यादा मिलेगा आपको देखने को। नए बच्चे जो हैं उन्हें फर्स्ट अटेम्प्ट में अगर कोई सीट निकालनी है तो बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। ठीक है, लेकिन हो जाता है, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। बहुत सारे बच्चे होते हैं, हजारों बच्चे हर साल जो अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में SSC CGL क्लियर कर लेते हैं। ठीक है, और भाई अगर किसी ने अभी तक मॉक्स नहीं लिए हैं तो मैं स्ट्रांगली रिकमेंड कर रहा हूं कि आप लोग टेक्स्ट बुक के बॉक्स ले लो। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलरेडी लगभग आठ लाख से ज्यादा यूजर्स जो है इस प्लेटफॉर्म पे हैं। तो वो बच्चे जो आप लोगों के हाथ एक्चुअल में एग्जाम देंगे, वो बच्चे यहाँ पे मैक्सिमम बच्चे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे जो मॉक टेस्ट देते हुए। तो उन बच्चों के साथ आप वही मॉक टेस्ट दोगे जो उन्होंने दिया है, तो आप अपनी रैंक चेक कर सकते हो कि भाई आपकी क्या रैंक आ रही है, तो वहां से आपको आइडिया लग जाएगा आप कंपटीशन में कहाँ लाई करते हो। ठीक है, अगर किसी पेपर में आपके बढ़िया नंबर आ रहे हैं तो सिर्फ आपके बढ़िया आ रहे हैं या सबके बढ़िया आ रहे हैं, या फिर किसी में आपके खराब आ रहे हैं तो सिर्फ आप ही के खराब हैं कि सबके खराब हैं, वो सब चीजें आपको देखने को यहाँ पे मिल जाती हैं। ठीक है, और प्लस वन ईयर का पास ले लेना, और अगर आप भाई कोड लगा दोगे बी एच ए आई, भाई कोड लगाने से एक एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट और मिल जाएगा जो ऑफर चल रहा होगा उस ऑफर के साथ साथ। ठीक है, और जैसा मैं हमेशा कहता हूं, SSC is all about repetition. आज तक जो एसएससी ने क्वेश्चंस पूछे हैं आपको बार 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 वही दोहराने हैं, MATHS के आप देखोगे कॉन्सेप्ट जो पिछले तीन चार साल के अंदर एसएससी ने पूछे हैं, चाहे आपका एमटीएस का पेपर हो गया, सीएचएसएल का हो गया, सीजीएल का हो गया, सीपीओ का हो गया, वो सारे के सारे आपको करने हैं। कुछ भी नया करने की जरूरत नहीं है, मतलब नया इन द सेंस जो एसएससी जिन कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन पूछती है सिर्फ उन्हीं को बार बार करो। वो जैसा मैं हमेशा कहता हूँ कि सिलेक्शन आपका आसान सवालों से होता है, आप इजी क्वेश्चंस को कितने फटाफट कर सकते हो, इससे आपका सिलेक्शन होता है। कई बच्चे मैंने देखे हैं कि वो यूं करते हैं कि यार ये सवाल तो बहुत ईजी है, तो मतलब ये एग्जाम ओरिएंटेड नहीं है। ऐसा नहीं है, जो सवाल ईजी है वो एग्जाम में आते हैं और आप ईजी क्वेश्चन को कितनी जल्दी कर सकते हो, बस उस पर डिपेंड करता है सिलेक्शन। ठीक है, तो मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। एक बार ढंग से आराम से तसल्ली से आधा पौना घंटा लगा के ये पूरा नोटिफिकेशन पढ़ लेना। काम के कुछ ही पेजेस हैं नीचे, तो फिर सारा एक्सप्लेन किया गया है कि किस तरीके से आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है या अलग अलग जो सर्टिफिकेट्स के फॉर्मेट वहां पे दिए गए हैं। ठीक है, पढ़ने के लिए बहुत कम है इसके अंदर, आप अपना बस सिलेबस वगैरह देख लो, लगभग चीजें मुख्य वही हैं, फिर भी एक बार सरसरी नजर से मैंने देखा है तो कुछ चेंजेस खास यहाँ पे नजर आए नहीं है। ठीक है, फिर भी आप समझदार हो, अच्छे बच्चे हो, इतनी इंग्लिश तो आप समझ ही सकते हो जितनी यहाँ पे लिखी गई होगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक बार इस पूरे नोटिफिकेशन के अंदर से गो थ्रू हो जाना। ठीक है, तो चलिए गाइस इस वीडियो में रखते हैं इतना ही। पढ़ लेना भाई, पढ़ लेना, अगर नहीं पढ़ोगे तो भाई पछतावा होता है फिर बहुत। आप देखोगे आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, ये चीज जितना दुख देती है ना, उतना ही दुख ये चीज भी देती है कि कोई और जो आपने देखा तैयारी करते हुए और उसका सिलेक्शन हो जाए, है ना। ये ह्यूमन नेचर है। अब इसको ऐसे मत लेना कि नहीं यार दूसरे की तरक्की देखना है यार वो, मैं ह्यूमन नेचर आपको बता रहा हूँ। खुद का नहीं होता तो दुख देता ही देता है, साथ वाले का हो जाए तो और भी ज्यादा दुख होता है। इस बात पे दुख होता है कि यार उसका हो गया तो मेरा भी हो सकता था, नहीं कि इस बात का दुख कि यार उसका क्यों हो गया, उसका नहीं होना चाहिए था। मतलब थोड़ा सा फील होगा आपको, तो मैं नहीं चाहता कि उस फीलिंग से कोई गुजरे। थोड़ा सा भयंकर तरीके से मेहनत कर लो, लिटरली भयंकर तरीके से मेहनत कर लो। आज के टाइम में आसान नहीं है SSC CGL का एग्जाम निकालना। एक जमाना था तब बड़ा आसानी से हो जाया करती थी चीजें। अब भी जो बच्चा बढ़िया से नोट्स बना लेगा, अच्छे से रिवीजन कर लेगा और अपना सिलेबस कंप्लीट कर लेगा और दुनिया भर के मॉक टेस्ट लगा लेगा, उस बच्चे के लिए आसान है आज के टाइम भी सीजीएल का एग्जाम क्लियर करना। ठीक है, तो चलिए गाइस, मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Tata, take care, bye bye.